अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज हम लोग आए हैं यहाँ पर देसी मार्ट। आज मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि यहाँ पे हम desi shopping कहाँ से करते हैं। तो आप भी देखिए मेरे साथ यहाँ पर ये हमारा देसी मार्ट का, यहाँ से जो इंडियन पाकिस्तानी लोग जो GROCERY करते हैं वो मार्ट कैसा है, और बताइएगा भी ज़रूर कि आपको कैसा लगा है। आइए देखते हैं देसी।
ये है यहाँ का ग्रॉसरी स्टोर। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से इतना ही कहना चाहूँगी कि जिन लोगों ने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, और जो लोग मेरे सब्सक्राइबर हैं वो मेरे मुझे वीडियो मेरी वीडियो को देख के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि उनको मेरी वीडियो कैसी लग रही है। लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलें चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। हमारा आज का व्लॉग जो है वो देसी मार्ट का है। तो यहाँ पे जो हम लोग शॉपिंग करने आए हैं और यहाँ से हम लोगों ने प्याज वगैरह, लहसुन, ये सारी चीज़ें ली थी। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं कि AMERICA MAIN आटे की बहुत ज़्यादा शॉर्टेज चल रही है, यानी कि वीट फ्लो फ्लोर, और सबके अपने अपने ओपिनियन है मुख्तलिफ़ किस्म के। कोई कहता है यहाँ पर मुआहिदा ख़त्म हो गया है इंडिया से, किसी का ये है कि दो से तीन महीने लगेंगे। तो आटे की ज़रा शॉर्टेज है। बस दुआ करें कि अल्लाह ताला सबके रिज़्क़ में बरकत अता फ़रमाए और सबकी ज़रूरियात को पूरा करे। ये यहाँ की देखें वेजिटेबल्स वगैरह हैं जो कि यहाँ पे हमें पाउंड के हिसाब से मिलती हैं। आ, ये केजी का हिसाब यहाँ पर नहीं होता, वन पाउंड हाफ़ के जी से थोड़ा सा कम होता है। तो ये यहाँ का इसी तरह का ही सिस्टम है जो हम लोग पाउंड के हिसाब से चीज़ें लेते हैं। बाकी ये आपको जो दिख रहा है ये फ़्रोज़न आइटम्स हैं जो कि नान वगैरह हैं, गार्लिक नान्स हैं, बाकी समोसे वगैरह, क्योंकि यहाँ पे तंदूर तो होते नहीं हैं तो इसी तरह से ही ये फ़्रोज़न फ़ूड हमें मिलता है जो कि हम लोग फिर यहाँ से परचेज़ कर लेते हैं। शुक्र है कि किसी चीज़ के लिए तरसना नहीं पड़ता, हर चीज़ यहाँ पे अवेलेबल है, मिल जाती है। और जो ये जिन भाई का ये स्टोर है वो एक इंडियन हैं जो कि लेकिन मुस्लिम हैं और बहुत अच्छे हैं। अल्लाह ताला उनके रिज़्क़ में बरकत अता फ़रमाए, रोज़ी में बरकत अता फ़रमाए। तो ये आज की वीडियो है जो कि मैं आपको ये दिखा रही हूँ कि अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि यहाँ पे आप कहाँ से शॉपिंग करते हैं, यहाँ पे आपको देसी चीज़ें मिल जाती हैं, मसाले वगैरह। तो ये वीडियो उन लोगों के लिए है कि देखें हम लोग यहाँ से शॉपिंग करते हैं और आसानी से हर चीज़ मिल जाती है। और जो ख़ास तौर पर यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये पत्ती है। ये आपको किसी और लोकल मार्केट्स में नहीं मिलेंगी क्योंकि यहाँ के लोग पत्ती यानी कि चाय यूज़ नहीं करते, ये लोग कॉफ़ी वगैरह पीते हैं। तो पत्ती सिर्फ इन देसी स्टोर्स पर ही मिलती है, जो कि अल्लाह का शुक्र है कि सारी ही पत्ती यहाँ पे मिल जाती है। जो टपाल है, लिप्टन है, और भी जो भी हैं ये जो आप देख रहे हैं फैमिली मिक्सचर वगैरह, ये सारी पत्ती यहाँ पे मिल जाती है। तो ये है कि शुक्र है कि अल्लाह ताला ने यहाँ पे हर चीज़ मुहैया की हुई है। और ये नेशनल के जैम वगैरह, हर चीज़ यानी कि जो भी पाकिस्तान इंडिया में चीज़ें होती हैं वो यहाँ पे आप इजीली ले सकते हैं। अचार हैं, नेशनल के अचार, शान के अचार। और नेशनल और शान ये है कि हर जगह आपको मिल जाता है। नेशनल और शान की जो चीज़ें होती हैं वो तमाम ही स्टोर्स में मिल जाती हैं। खजूर वगैरह हैं, साथ इसके आपको निमको और जो यहाँ के ये बिस्किट्स वगैरह हैं, ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। डालडा घी, साथ एवरी डे जो दूध होते हैं, ड्राई मिल्क्स होते हैं, वो यहाँ पे इजीली अवेलेबल हो जाते हैं। सिर्फ अभी जो थोड़ा सा मसला है वो आटे का ही है। ये आटा यहाँ पर मिल रहा है जो कि कनाडा से इंपोर्ट हो रहा है और बस इस आटे में ये प्रॉब्लम है कि ये थोड़ा सा येलो येलो सा है, ये वो वाइट आटा नहीं है जो हम यूज़ करते हैं। तो ये कि चलें वो भी हल हो ही जाएगा इंशाल्लाह जल्दी ये मसला भी। तो ये देखें नेशनल और शान के मसाले हैं जो कि हर तरह के यहाँ पे मसाले आपको रेडीमेड मसाले मिल जाते हैं। मुझे भी आज कुछ थोड़ा सा यहाँ से मसाले लेने थे, जो पाई का मसाला हो गया, दहली निहारी। पहले यहाँ नेशनल के मसाले नहीं मिलते थे, अब शुक्र है कि इन लोगों ने रखना शुरू कर दिए हैं। तो मुझे तो नेशनल के मसाले बहुत पसंद है, मैं वही यूज़ करती हूँ। तो ये भाई हैं, इन्होंने अभी ये नया स्टोर खोला है तो इन्होंने ये नेशनल के मसाले भी साथ ही रखे हैं। ये हमारे सिटी में सिर्फ दो ही स्टोर हैं देसी जो स्टोर्स हैं जहाँ से हम लोग ग्रॉसरी करते हैं, बाकी फिर लोकल मार्केट से ही सारी चीज़ें ले लेते हैं। ये देखें नेशनल का दिल्ली निहारी, तो शान नेशनल, बाकी कुछ इंडियन मसाला जाते हैं जो कि इंडियंस लोग ही यूज़ करते हैं, तो उन लोगों के लिए भी आसानी है। यहाँ पर हर तरह की चीज़ इन लोगों ने रखी हुई है। तो ये वीडियो आज आपके लिए थी कि आपको मैं दिखाऊं और आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लग रही है, आ, और मुझे ज़रूर बताएं कि आप और क्या देखना चाहते हैं मेरी वीडियोस में, ताकि मैं फिर उस पर वीडियो बनाऊं। ये देखें, ये हम यहाँ के ऑनर हैं जिनके बेटे हैं, और ये इनके हाथ में जो है ये ओरिजिनल लिज़र्ड है और ये एक दरख्त से पकड़ के लेके आए। बस यहाँ पे बच्चों के बड़ों के अपने अपने ही शौक़ होते हैं। अल्लाह ताला बस हिफाजत करे बच्चों की, बच्चे ब्रेव होते हैं यहाँ के, तो बस अल्लाह पाक हिफाजत करे। तो देखें और इस वीडियो को एंजॉय करें और अपना ख़याल रखें। इंशाअल्लाह ताला मैं नेक्स्ट व्लॉग में आपके साथ हाज़िर होंगी कुछ नई रेसिपीज़ के साथ, कुछ नई एक्सप्लोरिंग के साथ। तब तक के लिए ये वीडियो देखें और ज़रूर फीडबैक दें। अल्लाह हाफ़िज़।